लीला करने लगे और उस सुंदर लीला को देख करके यशोदा जी बड़ी गदगद हो जाती हैं, बड़ी प्रसन्न हो जाती हैं। गोप गोपी गण लीला को देख करके बड़े प्रसन्न होते हैं। घर का कार्य छोड़ करके गोपियां भगवान की वो लीला देखने के लिए आने लगती हैं। भगवान थोड़े और बड़े हुए। एक दिन बहुत सारी गोपियां एकत्रित होकर के यशोदा मैया के पास आई उलाहना देने के लिए। आई तो हैं वो कन्हैया का दर्शन करने के लिए, तिरछी चितवन से बार बार कन्हैया को निहारती हैं और सामने यशोदा जी को उलाहना दे रही हैं। क्या कहा? कहा वत्सान मुंचन क्वचिद असमये क्रोश संजात हासः स्तेयं स्वादवत्यत दधिपयः कल्पितैस्तेय योगैः मर्कान् भोञ्जन विभजति सा चेन्नाति भाण्डं भिनत्ति द्रव्यालाभे सगृह कुपितो याति उपक्रोश्य तोकान्। गोपियां कहती हैं कि हे यशोदा मैया, ये तुम्हारा जो बालक है ये बड़ा नटखट हो गया। क्यों? कहा बत्सान मुंचन, ये हमारे बछड़ों को छोड़ देता है। तो मैया ने कहा ये तो अच्छी बात है, बछड़ों को छोड़ देता है, तुमको छोड़ना नहीं पड़ेगा, सीधा दोहन कर लो। तो गोपियां कहती हैं यदि समय पर छोड़े तब तो ठीक ही है, लेकिन असमय असमय में ये बछड़ों को छोड़ देता है और बछड़े जा करके दूध पी लेते हैं गायों का। मैया यशोदा ने कहा, वैसे इसका अर्थ स्वामी करपात्री जी कहते थे, वत्सान, वत्स माने जीव, गोपियां श्रुति हैं। मैया यशोदा से जाकर के शिकायत करती हैं कि हे यशोदा मैया, तुम्हारा ये नटखट बालक जीवों को असमय में मुक्त कर देता है। ये नहीं देखता कि ये जीव मुक्त होने का अधिकारी है कि नहीं है, इसने जीवन में कुछ पुण्य किया है कि नहीं किया है, कुछ भी विचार नहीं करता और छोड़ देता है।
लेकिन व्यवहार में यही लीजिए, एक बार स्वामी करपात्री जी इतने पर ही सात दिन तक कथा किए थे। बत्सान मुंचन क्वचित असमय, इतने शब्द पर सात दिन तक कथा किया था। तो व्यवहार में यही लीजिए आप कि जो है गोपियां शिकायत करती हैं कि हे मैया, तुम्हारा यह बालक असमय में गाय बछड़ों को छोड़ देता है और बछड़े जाकर के दूध पी लेते हैं। तो मैया ने कहा, अरे गोपियों, ये अपना ही तो बालक है ना, डांट दिया करो। तो गोपियां कहती हैं वो करके देख लिया, क्रोश संजात हासा, यदि हम क्रोध करती हैं, डांटती हैं, तो उल्टा हमको जो है ये मटका करके और जो है हंसने लगता है, भयभीत नहीं होता, उल्टा हमको मटका करके और हंसने लगता है। इतना ही नहीं, कहा स्तेयम स्वादवत्यथ दधिपयः, कहा हे मैया, ये तुम्हारा बालक तो चोर भी हो गया। क्या करता है? कहा सुंदर ताजे मक्खन, ताजे दही, मीठे दही को खा जाता है ये। मैया यशोदा ने कहा कि ये तो बड़ी अच्छी बात है गोपियों, अपने यहाँ बहुत दूध दही होता है लेकिन ये खाता ही नहीं, कम से कम तुम्हारे यहाँ खा लेता है, हमारे मन को संतोष हो रहा है। तो कहती हैं कि अरे ये स्वयं खाता तब तो ठीक ही था, कहा ये स्वयं तो खाता ही है, मरकान भोजन ये बंदरों को भी बांट करके खिलाता है। मरकान भोजन मतलब स्वयं तो खाता ही है, बंदरों को भी बांट के खिलाता है। और ऐसा नहीं, कल्पितई स्तेय योगी योगई, कहा ये चोरी करने का रोज नया नया कोई ना कोई उपाय निकालता रहता है और उस उपाय के द्वारा चोरी करता है। मैया ने कहा कि कहीं ऐसा रख दो जहां इसको मिले ही ना, सामने खाली बर्तन रहे। तो कहा साचे नाति भांडम भिनत्ति, यदि मटके में दूध दही नहीं मिलता, मक्खन नहीं मिलता, तो ये मटके को ही फोड़ देता है। द्रव्यालाभ द्रव्यालाभे सगृह कुपितो यात उपक्रोशतो कान। अब कहा इतना ही नहीं, अगर मक्खन नहीं मिलता, दही नहीं मिलता, तो छोटे छोटे बालकों को चुटकी काट के रुला रुला करके चला जाता।
मैया ने कहा अरे गोपियों, बड़ा सरल उपाय बता रही हूं। क्या कहा? इसको सिकहर पर रख दो, ऊंचाई पर रख दो, सिकहर पर रख दो, जहां उसका हाथ ही ना पहुंचे। ये छोटा सा है, फिर इसका हाथ कैसे पहुंचेगा? तो गोपियां कहती हैं कि ये यशोदा मैया, हमने वो भी करके देख लिया। कहा फिर? कहा जब हम ऊंचाई पर रख देती हैं तो ये एक दूसरे सखा के कंधे पर चढ़ जाता है और कंधे पर चढ़ करके दूध दही दही मक्खन सबको बांट के खिलाता है। और और अधिक ऊंचाई पर कर देती हैं तो उस मटके में अपनी लकुटी से छेद कर देता है और जब दही मक्खन गिरने लगता है तो कहा सब मिलकर के खाने लगते हैं। ध्वांतागारे धित मणिगणम स्वांगमर्थ प्रदीपम। मैया ने कहा एक और उपाय है। क्या कहा? अंधेरे में रख दो, जहां ये देख ही नहीं पाए अंधेरे में रख दो मटका। तो गोपियां कहती हैं अंधेरे में भी रख करके हमने देख लिया। कहा फिर? कहा इसके हाथ में जो आपने कंगन पहना रखा है ना, जब ये उसमें जाता है उस अंधेरे में तो इस कंगन में इतना प्रकाश होता है कि वह अंधेरे में भी इसको दिख जाता है। तो मैया ने कहा अच्छा तो गोपियों इसका हमें कंगन उतार देती। तो गोपियों ने यशोदा मैया का हाथ पकड़ लिया, नहीं नहीं मैया, इसके कंगन से प्रकाश नहीं होता। तो कहा फिर स्वांग मर्थ प्रदीपम, इसके ते शरीर से ही प्रकाश निकलता है। भगवान परम प्रकाश है ना। तो कहा इसके शरीर से ही प्रकाश निकलता है और अंधेरे में भी इसको मटका दिखाई दे पड़ दे जाता है। इस तरह से गोपियां जो है वहां आती हैं, उलाहना के बहाने भगवान कृष्ण का दर्शन करती। यशोदा मैया ने कहा गोपियों हम तुम्हारी चाल समझ गई, तुम आती तो हो कन्हैया का दर्शन करने, लेकिन झूठे तुम हमारे कन्हैया को चोरी का उलाहना देती हो, हम समझ गई। तो एक गोपी कहने लगी कि यशोदा मैया आप नहीं मान रही हैं, कल रंगे हाथ पकड़ करके दिखा देंगे। नई नई बहू थी वो, अभी शादी में आई थी।
अब वह घर में दही का मटका खोल के रख दिया और छुप गई अंधेरे में। भगवान ने देखा कि इसको बड़ा प्रेम है, ये हमको पकड़ना चाहती है, तो भगवान आज उसके घर चोरी करने चले गए। जब वहां गए उसके घर में तो दही खाने लगे। अब वो तो वहीं छुपी हुई थी, पहले सोचा थोड़ा खा ले फिर पकड़े। जब थोड़ा सा खा लिया भगवान, तब पीछे से आकर के हाथ पकड़ लिया। जब हाथ पकड़ा और कहा, लाला बताओ तुम क्या कर रहे थे? मैया तुम्हारी कहती है कि हमारा लाला चोरी नहीं करता, आप बताओ क्या कर रहे थे? तो कन्हैया ने कहा, अरे गोपी, हम चोरी नहीं कर रहे थे। फिर कर क्या रहे थे? कहा, इस दही में चींटियां चढ़ गई थी, हम तो वो चींटियों को निकाल रहे थे। तो मैया, तब गोपी ने कहा, चींटियां निकाल रहे थे तो हाथ में दही लग गई, लेकिन मुख में कैसे लगा? खाते समय मुख में भी लगा था दही। तो कहा, एक चींटी मुख पर पहुंच गई थी तो हम उसको झाड़ने लगे तो मुख में लग गया दही, लेकिन हम चोरी नहीं कर रहे थे। वो गोपी कहने लगी, अब तुम्हारा एक भी बहाना नहीं चलेगा, हम तुमको पकड़ करके मैया के पास ले चलेंगे। भगवान ने बहुत कहा छोड़ दो गोपी छोड़ दो, लेकिन नहीं मानी। अब वो हाथ पकड़ करके भगवान का यशोदा मैया के पास ले जाने लगी। आगे आगे वो चल रही है, हाथ पकड़े है, पीछे पीछे भगवान चल रहे हैं। थोड़ी दूर गई तो उसका पति बैठा था। उसने देखा ये पकड़ के कहां ले जा रही। पूछा, रे ले कहां जा रही, तू जा कहां रही है, इसको कहां ले जा रही है? वो भगवान के स्पर्श के कारण इतना आनंद में खोई थी कि पति की आवाज सुनी नहीं। एक बार कहा, दो बार कहा, जब नहीं सुनी तो उसने सोचा कि देखें कहां ले जा रही है। साथ में वो भी चल दिया उसके साथ में। जब चलने लगा, थोड़ी दूर और गए, भगवान ने गोपी से कहा, अरे गोपी, तुम्हारा हाथ तो बड़ा कठोर है और हमारा हाथ बड़ा सुकोमल, तुम्हारे पकड़ने से हमको दर्द होने लगा, लो दूसरा हाथ पकड़ लो। तो गोपी को अंदर से तो प्रेम था, इसलिए वो उसने कहा अच्छा ला पकड़ा। भगवान जैसे उसने कहा ला पकड़ा, भगवान ने धीरे से उसके पति का हाथ आगे कर दिया और तो उसके पति का हाथ आगे कर दिया, उसने पति का हाथ पकड़ लिया। भगवान भी साथ में चल रहे हैं और चलते चलते यशोदा मैया के महल के पास पहुंच गए। भगवान धीरे से पीछे के दरवाजे से अंदर चले गए। इधर वो गोपी ने आवाज लगाई, मैया। अंदर से यशोदा बोली, हाँ गोपी। कहा, देखो तुम नहीं मानती थी कि हमारा लाला चोरी करता है, आज रंगे हाथ पकड़ करके लाई। यशोदा मैया मन में सोची कि कैसे पकड़ा गया। अब बाहर निकल करके आई, कहा हाँ बता गोपी। कहा ये देखो, तुम कहती थी हमारा लाला चोरी नहीं करता, आज देखो पकड़ के लाई। यशोदा ने कहा जरा गोपी पीछे देख तो। अब वो देखी जब तो नहीं नहीं बहुत ही शर्मा गई वो और हाथ छोड़ के भग लिया। कहा अरे सुन सुन, लेकिन जब तक सुन सुन कहा वो सीधा घर भाग गई। इस तरह से भगवान गोपियों के यहां जाकर के लीला करते हैं। वास्तव में गोपी का अर्थ होता है गोभिर इंद्रिय ही पिबति ब्रह्म रसम इति गोपी। गोपी कोई स्त्री नहीं है। गोपी माने जो अपने सब इंद्रियों के द्वारा केवल कृष्ण रस का पान करे वही गोपी। जे जिसके नेत्र केवल भगवान को निहारने के लिए हो, जिसके हाथ केवल भगवान की पूजा करने के लिए हो, जिसके कान केवल भगवान का चरित्र गान करने के लिए हो, जिसकी वाणी केवल भगवान के नाम का संकीर्तन करने के लिए हो, वही गोपी। तो ये सारी की सारी गोपियां कृष्णमय थी, कृष्ण के लिए जीती थी, कृष्ण प्राणा थी ये। इसलिए भगवान उनके घर बार बार जाते थे। और चोरी तो एक लीला थी, मानो उनके प्रेम को बढ़ाते थे। हाँ। भगवान थोड़े और बड़े हुए। एक दिन ग्वाल बालों के साथ और बड़े भाई बलराम के साथ खेलने के लिए चले गए। खेलते खेलते उन्होंने, कन्हैया ने मिट्टी खा लिया।
जब मिट्टी खाई तो ग्वाल बालों ने पक आकर के जो है मैया यशोदा से बताया कि मैया आज तो कन्हैया ने मिट्टी खाई है। बलराम भैया ने कह दिया हाँ। यशोदा मैया वहां पहुंच गई जहां कन्हैया मिट्टी खाए थे और जा करके कन्हैया का हाथ पकड़ लिया। अब पकड़ करके कहती हैं, कस्मान मृद मदांतात्मन भवान भक्षितवान रहा, बदंती तावका हेते कुमारास्ते अग्रजोप्ययम। मैया ने कहा, अरे नटखट, तुमने मिट्टी क्यों खाई? कन्हैया एक क्षण ऐसा जैसे मानो डर गए हों, ऐसे डरे से खड़े हो गए और कहने लगे कि हे मैया, हमने मिट्टी नहीं खाई। तो कहा, बदंती ताव का हेते, ये तुम्हारे सखा कह रहे हैं, ये ग्वाल बाल कह रहे हैं। तो कन्हैया ने कहा, मैया इनसे थोड़ा हमारी लड़ाई हो गई है, इसीलिए हमको पिटवाने के लिए यह कह रहे हैं। तो मैया ने कहा, कुमारास्ते अग्रजोप्यम, ये तुम्हारा बड़ा भाई भी तो कह रहा है, अर्थात बलराम भी तो कह रहे हैं। तब कन्हैया ने कहा, ना हम भक्षितवान मम्ब सर्वे मिथ्या विशंसिनः, यदि सत्य गिरा तर्हि समक्षम पश्य मे मुखम। कन्हैया ने कहा, हे मैया, हमने मिट्टी नहीं खाई। ना हम भक्षितवान अम्ब, हे अम्ब हमने मिट्टी नहीं खाई। सर्वे मिथ्या विशंसिना, ये सब के सब झूठ बोल रहे हैं। यदि तुम इनकी बात को सच मान रही हो तो समक्षम पश्य मे मुखम, तो लो हमारे मुख में देख लो। कन्हैया ने सोचा कि जब यह बात कह देंगे कि हमारे मुख में देख लो तो मैया को विश्वास हो जाएगा कि इसका मतलब इसने मिट्टी नहीं खाई। अगर खाया होता तो ये नहीं कहता कि मुख में देख लो। अब मैया मुख नहीं देखेगी। लेकिन मैया भी वैसे थी, कहा दिखा फिर, जैसे कहा दिखा फिर, कहते हैं कन्हैया ने अपना मुख खोल दिया और जैसे खोला तो सारा का सारा ब्रह्मांड मैया के मैया ने जो है कन्हैया के मुख में देखा।
देख करके आश्चर्यचकित, स्वर्ग भी दिखाई दे रहा है मुख में, वैकुंठ भी, कैलाश भी, सातों समुद्र दिखाई दे रहे हैं, नक्षत्रगण, तारागण, चंद्रमा सब दिखाई दे रहा। मैया यशोदा ने ब्रज को भी देखा, नंद बाबा को भी देखा, गोपियों को भी देखा, अपने आप को भी कन्हैया के मुख में देखा। अब मैया को बड़ा आश्चर्य हुआ और कहने लगी, किम स्वप्न एतदुत देव माया किम वा मदीयो बत बुद्धि मोहा अथो अमुष्यैव ममार्भकस्य या कश्चनौपस्थिक आत्मयोगः। मैया यशोदा कहती हैं, किम स्वप्न एतद देव माया, कहीं मैं स्वप्न तो नहीं देख रही हूं, हम जग तो रही हैं ना, कहीं स्वप्न तो नहीं देख रही हैं, अथवा ये कोई देवताओं की माया है। ये छोटे से कन्हैया के छोटे से मुख में इतना ब्रह्मांड कैसे दिखाई दे रहा है, ये क्या देख रही हैं, ये कोई देवताओं की माया तो नहीं है। अथवा किमवा मदीयो वत बत बुद्धि मोहा, कहीं हम पागल तो नहीं हो गई। क्या कहा? कहीं हम पागल तो नहीं हो गई। फिर मन में आया, अथो अमुस्वैव ममार्भकस्य, कहीं ऐसा तो नहीं है हमारा बालक ही कोई चमत्कारी हो, चमत्कार दिखा रहा हो, है क्या या। मैया यशोदा को जब बड़ा आश्चर्य होने लगा, तब भगवान ने सोचा कहीं मैया यशोदा बाद में ऐसा ना हो कि हमको भगवान मान ले, इसलिए भगवान ने मुस्कराए और मुस्करा करके जो है मुंह जब बंद किया तो बंद करते ही मैया यशोदा ने कन्हैया को गोद में ले लिया और मुस्कुराहट से ही मैया यशोदा सब कुछ भूल गई कि हमने मुख में क्या देखा था। अब श्री सुखदेव जी कहते हैं, एकदा गृह दासी सु यशोदानंद गेहनी कर्मांतर निभुक्तासु निर्ममंत स्वयं दधि। श्री सुखदेव जी कहते हैं, एक दिन एकदा गृहदासीषु, यशोदा मैया जो कृष्ण के का के लिए कार्य होता वो तो अपने हाथ से करती थी और अन्य कार्य जो है वो दासियों से कराती थी। एकदा गृहदासीषु कहते हैं मैया यशोदा एक दिन जो है सायंकाल कन्हैया को स्नान कराया, सुंदर श्रृंगार किया, मोटे मोटे आंख में काजल लगा करके पलंग पर सुला दिया, स्वयं भी सो गई। सुबह चार बजे मैया यशोदा उठ गई। अब तो बहुत कम परिवार ऐसे होगा जहां चार बजे उठते होंगे। ब्रह्म बेला में बहुत कम परिवार होगा जो उठते होंगे, हाँ। नहीं तो सूर्य उदय हो जाता है, आठ नौ बजे तक उठते हैं लोग पूरे। बोलो करना चाहते चलो दो माताओं चार ने उठाया कि नहीं हम चार बजे उठते। देखो सूर्य उदय के समय और अस्त के समय भूल करके भी नहीं सोना चाहिए। एक दिन हम और ये बात कहा कि संध्या के समय भूल करके भी निद्रा नहीं लेना चाहिए। पूर्व में किया हुआ सारा का सारा पुण्य नष्ट हो जाता है अगर जो है सूर्य उदय के समय कोई सोता है तब। ब्रह्म बेला में उठ करके स्नान कर लेना चाहिए, स्नान करके भगवान का ध्यान करना चाहिए, भजन करना चाहिए। वो समय ही ब्रह्म बेला है, भजन का समय। और नौ बजे उठेंगे फिर स्नान करेंगे, फिर कब भजन करेंगे, फिर मन कैसे लगेगा। लिखा है उत्तमा तारकोपेता मध्यमा लुप्त तारका। उत्तम यह है कि तारागण के रहते रहते स्नान हो और संध्या पे बैठ जाएं। मध्यम यह है कि तारागण लुप्त हो रहे हों और स्नान हो जाए, संध्या पे बैठ जाएं। और अधम यह है कि सूर्य उदय हो रहा हो उस समय स्नान करके और पूजन पे बैठ जाएं। इसके बाद का फिर कोई पूजन वूजन नहीं है, वो तो ऐसे नहीं खेल। हाँ। हमने बचपन में देखा माताएं चार बजे उठ जाती थी। गांव में उस समय हाथ से चक्की पीसी जाती थी। उठ के पूरे घर में सूर्य उदय से पहले झाड़ू लग जाता था, चक्की पीसी थी माताएं, भजन गाती थी उस समय में। वो सारा का सारा खेल बंद हो गया।
तो यहाँ कहते हैं मैया यशोदा चार बजे उठी और उठ के दासियों को तो दूसरे कार्य में लगा दिया और स्वयं निर्ममंथ स्वयं दधि अपने हाथ से दही का मंथन करने लगी कि जब कन्हैया उठेगा तो उसे ताजा मक्खन खिलाएंगे। इसलिए जब दही का मंथन करने लगे तो एक साथ में तीन कार्य कर रही हैं। स्थूल शरीर से तो दही का मंथन कर रही हैं, मथानी चला रही हैं, मन से कन्हैया के बाल लीला का चिंतन कर रही हैं। कन्हैया जो जो करता है लीला उसका चिंतन मन से चल रहा है, और वाणी से उसी लीला का भजन बना करके गा रही हैं। माताओं में यह बड़ा गुण होता है, एक मिनट में यह भजन अपने आप बना लेती। हाँ, ये गॉड गिफ्ट समझो इनमें, माताओं में ये होता है, तुरंत बना लेंगी भजन, तुरंत गा देंगी। तो बाल लीला का मन से चिंतन करती हैं, कर रही हैं और वाणी से उसी का गान कर रही हैं और हाथ से मथानी चला रही हैं। इधर कन्हैया की भी नींद खुल गई। नींद खुलने के बाद कन्हैया ने मैया मैया ऐसा आवाज लगाई, लेकिन मैया ने सुना नहीं। क्यों? एक तो दही मथ रही थी उसकी आवाज, दूसरा स्वयं गा रही थी उसकी आवाज, और तीसरे उनका मन भगवान के बाल लीला के चिंतन में लगा था, इसलिए वो सुन नहीं पाई। जब नहीं सुनी तो कन्हैया रोने लगे, लेकिन रोने की आवाज भी मैया यशोदा ने नहीं सुना। यहां लिख रहे हैं कि जब रोने लगे कन्हैया तो उनके आंख में जो मोटा मोटा काजल लगा रखा था वो काजल धुल करके अपने आप बहने लगा। और कन्हैया ने फिर रोते रोते दोनों आंखों को ऐसे मींजने लगे। जब मींजा तो वो काजल पूरे कपोलों पर जो है फैल गया, गाल पर फैल गया। श्री सुखदेव जी कहते हैं कि उस समय उस समय कन्हैया का ऐसा दिव्य रूप हुआ जिसे देख करके भगवान शिव भी कहने लगे, आज का दिव्य रूप देखकर हमारा जीवन धन्य हो गया, ऐसा सुंदर रूप हो गया।
अब रोने के बाद भी वो नहीं सुनी मैया यशोदा, तो धीरे से पलंग से नीचे कूद गए, गिर गए नीचे। और गिर करके अब वो खड़े खड़े चलने लगे थे, तो चलते हुए जहां मैया यशोदा दही मथ रही थी, जाकर के एक हाथ से मथानी पकड़ लिया, दूसरे हाथ से मैया की साड़ी पकड़ ली, गोद में चढ़ने लगे। मैया ने जैसे कन्हैया को देखा, दही मथना बंद कर लिया कर दिया और अपनी गोद में ले लिया कन्हैया को, और वहीं पर बैठ करके कन्हैया को दूध पिलाने लगी। कन्हैया का मुख देख करके मैया यशोदा कहने लगी, कह, ये सुंदर रूप देख करके कहीं आज लाला को हमारी ही नजर ना लग जाए। यद्यपि माता की नजर कभी पुत्र को नहीं लगती, लगती ही नहीं, लेकिन फिर भी जो है मैया यशोदा कहती हैं कि आज तो ये इतना सुंदर दिखाई दे रहा है, कहीं हमारी ही नजर ना लग जाए इसको। उसके बाद कन्हैया को लाड़ करती हुई दूध पिलाने लगी। अभी कन्हैया तृप्त नहीं हुए थे, उसी समय पास में ही अग्नि पर मैया यशोदा ने दूध चढ़ा रखा था कन्हैया के लिए, गरम कर रही थी। और ये साधारण दूध नहीं था, कहते हैं पद्मा गाय का दूध था। एक लाख गायों का दूध दस हजार गायों को पिलाया जाता था, और दस हजार गायों का दूध एक हजार गाय को, एक हजार गायों का दूध सौ गायों को, और सौ गायों का दूध दस गायों को पिलाया जाता था, और दस गायों का दूध पद्मा को पिलाया जाता था। उसी पद्मा का दूध भगवान कृष्ण पीते थे। यह गर्ग संहिता में लिखा। वही दूध जो है अग्नि पर चढ़ाता मैया यशो, और उबाल आ गया, उफान आया तो दूध जो है अग्नि में गिरने लगा। स्वामी अखंडानंद जी महाराज कहते थे कि इसलिए उफान आ गया कि दूध सोचने लगा, यदि हम कन्हैया के लिए काम ना आ सके तो जीने से लाभ ही क्या है। क्यों? कन्हैया यदि मैया का दूध पी के तृप्त हो गया तो हमें पिएगा नहीं, स्वीकार नहीं करेगा तो हमारे जीने से लाभ ही क्या है। इससे अच्छा तो अग्नि में कूद के प्राण दे दे। ये स्वामी अखंडानंद जी महाराज कहते थे। ऐसा सोच करके अग्नि में दूध गिरने लगा। इधर मैया ने मन में सोचा कि ये तो हमारा दूध है, कहाँ जाने वाला है, फिर पिला देंगी। लेकिन पद्मा गाय का दूध यदि अग्नि में गिर गया तो फिर यह भूखा रह जाएगा। कन्हैया को वहीं बैठा दिया और बैठा करके दौड़ती हुई वहां पहुंच गई। जल्दी से अग्नि से दूध को उतारा, नीचे रखा, व्यवस्थित करके वहां से वापस आई। इधर कन्हैया ने देखा, मानो परीक्षा ले रहा था कन्हैया कि देखें दूध बड़ा है कि पूत, दोनों में किससे यशोदा मैया प्रेम करती। तो कन्हैया को छोड़ के गई तो मानो दूध से प्रेम करती हैं। तो कन्हैया को क्रोध आ गया। यहां लिख रहे हैं कि जब क्रोध आया तो संजात कोपा स्फुरितारुणाधरम, भगवान का ये लाल लाल ओठ कांपने लगा, इतना क्रोध आ गया। और वहीं पर एक लोढ़ा पड़ा था, ये जो सिल लोढ़ा होता है, लोढ़ा उठाया और पटक दिया जो है मटके, दही के मटके पर। मटका फूट गया, सारा दही फैल गया। अब भगवान बगल वाले कमरे में चले गए, वहां पर रखा हुआ था बासी मक्खन शिकार पर, एक उलूखल पर खड़े होकर के और खाने लगे बासी मक्खन, ताकि मैया समझे कि कितना भूखा है ये। मैया वहां आई, जब देखा कि कन्हैया है नहीं तो ढूंढने लगी, पास के कमरा में गई। कन्हैया ने देखा मैया आ रही, बड़ी गुस्सा में है, क्रोध में, क्यों कि मटका फोड़ दिया इसने। हाथ में छड़ी ले ली मैया ने और कहा ठहर जा, तूने ददिया सास के जमाने की मटका फोड़ दिया। ये पहले माताएं मिट्टी का मटका बहुत साल तक उसको रखती थी। आ, तो कहा ददिया सास के जमाने की मटका फोड़ दिया, खड़ा हो जा। जब दौड़ी तो कन्हैया मानो डर से गए हों और भाग चले। आगे आगे कन्हैया भाग रहे हैं, पीछे पीछे मैया यशोदा पकड़ने के लिए दौड़ रही हैं। यहां श्री सुखदेव जी हैं, कितनी विचित्र बात है। तुलसीदास जी ने भी कहा शिव बिरंच जय ध्यान न पावा। भगवान शिव और ब्रह्मा भी, बड़े बड़े योगी भी बड़ी मुश्किल से जिनको ध्यान में ला पाते हैं, आज उनको पकड़ने के लिए एक साधारण सी गोपी दौड़ रही है, पकड़ना चाहती है।
भगवान भाग रहे, पीछे से यशोदा मैया दौड़ दौड़ रही है। यशोदा मैया थोड़ी स्थूल शरीर की थी, मोटी तगड़ी थी। थोड़ा ही दौड़ी, थक गई, सांस तेज चलने लगी। यशोदा मैया की चोटी खुल गई, उसमें चोटी में जो माला लगा रखा था, फूल लगा रखे थे, वो सारा का सारा पृथ्वी पर गिर गया। एक आचार्य कहते थे कि फूल इसलिए गिर गया, वो कहने लगा कि ऐसी माता के सिर पर हमारा स्थान नहीं, चरणों में होना चाहिए। ऐसा सोच करके फूल मस्तक से नीचे गिर गया। अब यशोदा मैया दौड़ रही, जब थक गई, पसीने पसीने में हो गई, तब कन्हैया ने सोचा कि अब स्वयं को ही पकड़वा देना चाहिए। भगवान खड़े हो गए, यशोदा मैया ने दौड़ के पकड़ लिया और पकड़ के कहा, अब तुमको नहीं छोड़ेंगे, दंड देंगे। घर से रस्सी ले आई और ला करके बांधने लगी। जब कहते हैं यदा सी तदपि न्यूनम तेनान्यदपि संददे, जब रस्सी में बांधने लगी तो दो अंगुल छोटी पड़ गई रस्सी। मैया यशोदा दूसरी रस्सी लाई, उसको जोड़ा, वो भी दो अंगुल छोटी। तीसरी लाई, उसको जोड़ लिया, फिर भी दो अंगुल छोटी। मैया यशोदा हैरान हो गई कि मुट्ठी भर इसकी कमर है, डेढ़ वर्ष का बालक है और मुट्ठी भर इसकी कमर है, और ये इतनी बड़ी रस्सी में बंध क्यों नहीं रहा है। लेकिन जरा विचार करो कि जिसके नाम लेने से भव बंधन कट जाता है, वो भला बंधन में कैसे आ सकता है। इसीलिए दो अंगुल छोटी पड़ रही थी। मानो भगवान बताना चाहते हैं कि हे मैया, अधिष्ठान में कभी बंधन नहीं होता, बंधन जब भी होता है अध्यस्त में होता है, अधिष्ठान में कभी बंधन नहीं होता। परमात्मा बंधन से मुक्त होता है, बंधन में तो जीव जाता है। देखा भगवान ने कि मैया थक गई, हार गई, तो भगवान स्वयं को बंधवा लिया। यहां तो यह लिख रहे हैं कि कृपया दृष्ट्वा परिश्रमम कृष्णा कृपया शीत स्वबंधने। भगवान ने जब यशोदा मैया के की का वो परिश्रम देखा तो कृपया शीत स्वबंधने कहा, मानो भगवान की कृपा ने ही भगवान को बांध दिया। क्या किया? भगवान की कृपा से ही भगवान बंध गए।
नेमं विरंचो न भवो न श्रीरप्यंग संश्रयाम ल प्रसादम ले भरे गोपी यत्तत् प्राप विमुक्तिदात। श्री सुखदेव जी कहते हैं नेमं विरंचो न भवो, जो सुख आज माता यशोदा को बाल लीला देख करके हो रहा है, ये सुख तो कभी भगवान नारायण के पुत्र ब्रह्मा को भी नहीं मिला, भगवान शिव को भी नहीं मिला। कहा दूसरे की कौन कहे, लक्ष्मी जी को भी वो सुख नहीं मिला जो सुख आज यशोदा मैया को और गोपियों को मिल रहा है। प्रसादम ले भी रे गोपी, कहते हैं ऐसा सुख मिल रहा है मैया यशोदा को। भगवान बंध गए और ऐसा धीरे से कहा, मैया ये डं, ये रस्सी ये डंडी फेंक दे। क्या कहा मैया, मानो बहुत डरे से बोल रहे हैं कि मैया ये, ये डंडी फेंक दे। मैया ने सोचा कहीं ज्यादा ना डर जाए, अंदर से तो प्रेम था, डंडी फेंक दिया। अब कन्हैया बिल्कुल ऐसे डरे से हैं। इस तरह से देख करके यशोदा मैया ने सोचा जब तक यह डरा हुआ है तब तक हम घर का कार्य कर लें। तो एक रस रस्सी का एक तरफ का भाग तो कमर में बांध दिया तो भगवान का नाम दामोदर पड़ गया, और दूसरी तरफ का भाग बांधा उलूखल में। कहा तू भी इसकी सहायता किया मक्खन खाने में। उलूखल सब जानते हैं, मूसल को कहते हैं, बीच में पकड़ने की जगह पतला, दोनों तरफ मोटा होता है, तो बीच में बांध दिया। कन्हैया शांत होकर के खड़े रहे, मैया काम में लग गई। इधर जब काम में लगी मैया तो भगवान ने सोचा अब फिर लीला करनी चाहिए। भगवान धीरे से पीछे के दरवाजा खोला और बाहर निकल गए। बाहर जब गए तो मूसल पीछे पीछे घसीटते जा रहे थे। आगे गए, घर के पास में ही दो विशाल काय वृक्ष थे, अर्जुन के वृक्ष जिनको कोहा भी कहते हैं, विशाल काय वृक्ष थे। उनके बीच से निकलने लगे, वो मूसल उलूखल उसी में अड़ गया। भगवान ने थोड़ा सा खींचा होगा और दोनों के दोनों पेड़ धराशायी हो गए, गिर गए। देखो वृक्ष गिर तो गए लेकिन अभी आवाज नहीं हुई, आवाज बाद में होगी। ये भगवान की भगवत्ता है, नहीं तो आवाज तुरंत होनी चाहिए ना, लेकिन पहले नहीं हुई, आवाज बाद में होगी। दोनों पेड़ धराशायी हो गए, दोनों वृक्षों से दो दिव्य पुरुष देवता उत्पन्न हुए, आकर के कन्हैया को प्रणाम किया और प्रणाम करके बड़ी सुंदर स्तुति किया।
मानो कन्हैया प्रसन्न हो गए हों और कहा वर मांगो, तो उन्होंने उन दोनों देवताओं ने बड़ा सुंदर वर मांगा। क्या कहा? बाणी गुणानुकथने श्रवणौ कथायाम हस्तौ च कर्म सुमनस्तव पाद योर्नहं स्मृत्यां शिरस्तव निवास जगत प्रणामे दृष्टि सतां दर्शने सुभवतनूनाम। कहा हे प्रभु, आप हम पर ऐसी कृपा करो कि बाणु बाणी गुणानुकथने, अब यह हमारी वाणी केवल आपका गुणानुवाद करे, इससे दूसरी कोई चर्चा ना हो, केवल आपका गुणानुवाद करे हमारी वाणी, हमारे मुख से केवल आपकी चर्चा हो। श्रवणौ कथायाम, कहते हैं इन कानों से केवल आपका चरित्र सुनाई पड़े, आपका नाम सुनाई पड़े, बस संसार की बात सुनाई न पड़े। काशी में एक पंडित जी थे, वो अपने कान के पास दो घंटा बांधे रहते थे। अगर कहीं भगवान का चरित्र हो रहा है तो श्रवण करते, नाम संकीर्तन हो रहा है तो श्रवण करते, और कोई संसार की बात करता तो सिर हिलाने लगते ऐसे, अब भग देते। जब सिर हिलाते तो वह घंटा बजने लगता, ताकि संसार की बात कान में जाए नहीं। जिस क्षेत्र में वो रहते थे उस क्षेत्र को कान घंटा नाम से प्रसिद्ध हो गया। अभी भी कान घंटा मोहल्ला है वह। तो कहते हैं हस्तौ च कर्मसु मनस्तौ पादयोर्न, इन हाथों से केवल आपका कर्म हो, आपकी पूजा हो, मन सदा आपके चरणों में लगा रहे। स्मृत्याम शिरस्तव निवास जगत प्रणामे, आपकी स्मृति सदा बनी रहे और हम हमारा यह सिर सदा आपके चरणों में झुका रहे। अदृष्टि सताम दर्शने भवत तनूनाम, इन आंखों से केवल आपका दर्शन हो, अर्थात जित देखो तित श्याममयी हो। जहां भी हम जाएं, जिधर भी हम देखें, केवल आप ही आप हमको दिखाई दें, सब रूपों में आप दिखाई दें, ऐसा हमको जो है वर दे दीजिए भगवान।
प्रसन्न होकर के मानो वर दिया। उन दोनों ने तीन परिक्रमा किया, सामने दंडवत प्रणाम किया और प्रणाम करके वहां से चले गए। जब चले गए तब वृक्षों के गिरने की आवाज हुई। वृक्षों की आवाज सुन, गिरने की आवाज सुनकर गोप गोपियां दौड़ी, यशोदा मैया दौड़ी, नंद बाबा दौड़े। वहां पहुंचे तो देखा दोनों वृक्ष गिरे हैं और दोनों के बीच में कन्हैया खड़ा है। दौड़ करके नंद बाबा ने गोद में उठा लिया और गोपगणों से कहने लगे कि जरा देखो तो भगवान की कितनी सी कृपा थी हमारे ऊपर, अगर ये पेड़ थोड़ा सा इधर उधर हो जाते फिर क्या होता। उसके बाद कन्हैया के कमर की रस्सी खोल दी। तब तक यशोदा मैया पहुंची और कन्हैया नंद बाबा की गोद से मैया यशोदा की गोद में कूद गए। अब आपस में चर्चा करने लगे कि ये कोई आंधी तूफान नहीं आया, भूकंप आया नहीं, ये वृक्ष भी अभी सूखे नहीं थे, पुराने वृक्ष नहीं थे, फिर ये गिर कैसे गए, गिरे कैसे? कुछ बालक वहां थे, खेल रहे थे, कहा हम बताएं, कहा बताओ। कहा ये कन्हैया के कमर में जो उलूखल था इसको ये खींचते जा रहा था, उलूखल पेड़ में अटक गया और जब इसने थोड़ा सा खींचा तो दोनों वृक्ष गिर गए। और कहा इतना ही नहीं, दो देवता इन वृक्षों से निकले थे। कहा ये कन्हैया के पांव में लोट रहे थे और हाथ जोड़ के कुछ कह भी रहे थे, इसे बतिया रहे थे। वो अपनी भाषा में कह, कहने लगे कि कुछ बतिया रहे थे और फिर एक बार कन्हैया के जो है पैरों में लोट करके और चले गए। वह यद्यपि वह बालक सत्य कह रहे थे, लेकिन गोप गोपी गणों को यह बात विश्वास नहीं हुआ कि यह छोटा सा बालक और इसके खींचने से यह विशाल काय वृक्ष टूट जाएंगे। लेकिन मैया यशोदा ने जो है हृदय से लगाया और लगा करके कहने लगी कि अरे गोपियों, हम पर ब्राह्मणों की बड़ी कृपा है, भगवान की बड़ी कृपा है, और तुम सब जो व्रत रखती हो, उपवास रखती हो, भजन करती हो, उसके प्रभाव से हमारा हमारे कन्हैया की रक्षा हो जाती है।
यश यशोदा का अर्थ ही होता है परम यशम ददाति इति यशोदा, जो दूसरे को यश प्रदान करे उसका नाम यशोदा। वो कभी अपने ऊपर नहीं लेती। कहती हैं ब्राह्मणों की कृपा से रक्षा हो गई। हे गोपियों, तुम जो व्रत उपवास करती हो कन्हैया के लिए, इसलिए रक्षा हो गई। भजन कीर्तन करती हो उसके प्रभाव से रक्षा हो गई। मैया यशोदा को यह पता नहीं है कि यह कन्हैया साक्षात हाँ फलदाता है, ईश्वर है, ऐसा मैया यशोदा नहीं जान पा रही। देखो भजन का एक प्रभाव बता रहा हूं आपको, सत्य घटना। उसके बाद फिर इन लोगों का भजन होगा। महाराष्ट्र की बात है, बहुत प्रसिद्ध बात है जो हम सुनाने जा रहा हूं। एक बार हम महाराष्ट्र गए पंढरपुर, तो वहां चंद्रभागा नदी है, उसमें स्नान कर रहे थे। एक माता आई, उसने एक बड़ा सा गिलास में दही भर के देने लगी, लो बाबा पी लो, आज एकादशी है। हमने कहा नहीं, हम नहीं पीते। कहा पी लो पी लो, आज एकादशी। हम कहा हम कह दिया नहीं पीते। अच्छा, फिर हमने पिया नहीं, क्योंकि हम विचार करते हैं जरा ये सब चीज का। नहीं पिया, स्नान करने के संध्या किया, मंदिर पहुंचे तो फिर वो माता मिली हमको। <laughs> वो फिर माता मिली। अब मिलने के बाद पुजारी के पास ले गई वो हमको। पुजारी के पास ले गई, कहा कि ये महाराज जी को अच्छे से दर्शन करा देना। तो पुजारी ने कहा ठीक है, उनका सबका आपस में परिचय रहता है, तो कहा ठीक है करा देंगे। फिर उसने कहा महाराज जी रुके तो इनकी व्यवस्था तुम यहीं कर देना मंदिर में। तो पुजारी बहुत अच्छे सज्जन व्यक्ति थे, उन्होंने अपने घर में एक कमरा दिया, उन्हीं भोजन भी कराया, तो व्यवस्था कर दी। अब वहां जब हम रुके तो देख घूमने लगे मंदिर में, तो देखा एक जगह समाधि बनी हुई थी मंदिर में। हमारे मन में आया कि यह मंदिर के अंदर समाधि तो गलत है, ये शास्त्र के विरुद्ध है ये। फिर हमने यह बात पुजारी को रात में कही, वो जब बैठे पास में तो हमने कहा ये मंदिर में समाधि तो गलत है भाई। तो उन्होंने एक घटना हमको सुनाई पुजारी ने, वो घटना हम आपको सुना रहा हूं। उन्होंने एक घटना सुनाई, कोई सखू बाई थी। सखू भाई बाई बहुत भजन करती थी, भगवान के नाम का संकीर्तन करती, वैसे भजन गाती। जब वो बड़ी हो गई तो उसका विवाह हो गया। विवाह के बाद जहां ससुराल गई वो लोग थोड़ा नास्तिक टाइप के थे। गले में उसके तुलसी बंधी देखा तो कहा ओहो, वो तिलक उलक भी लगाती थी, तो देख के कहा ओहो ये तो भक्ति नहीं। कहने लगे उसके ससुर और सास ने कहा कि देख यहाँ एक तो तू गाएगी नहीं, नाचेगी नहीं, और ये सब एक कंठी वंठी यहाँ नहीं चलेगी तुम्हारी। उस बोला नहीं, कंठी तो उतारी नहीं। अब वो अपने कमरा बंद कर लेती, वहीं गा लेती बंद कमरे में, ताकि सास ससुर न सुन पाए। कुछ दिन ऐसा चला उसका खेल। एक दिन वो जो है कपड़ा धोने के लिए पूरे घर का कपड़ा लिया और चंद्रभागा नदी पर धोने के लिए चली गई। कपड़ा धो रही थी, उधर से एक संतों की टोली निकली। एक वारकरी संप्रदाय होता है महाराष्ट्र में, उसमें गृहस्थ भी होते हैं, स्त्रियां भी होती हैं, पुरुष भी होते हैं, ज्यादातर गृहस्थ होते हैं नब्बे प्रतिशत लोग। वो लोग केवल भजन गाते हैं बस, नाचते हुए भजन गाते हैं बस। तो नाचते गाते भजन गाते जा रहे थे। अब वो कभी उठ के खड़ी हो, फिर ससुर की याद आए कि वो डांटेगा तो बैठ जाए, फिर खड़ी हो जाए, वो बेचैनी होने लगी। अंत में वो अपने आप को रोक नहीं पाई, कपड़ा वहीं का वहीं छोड़ दिया और जो है मंडली में चली गई और उनके साथ गाती नाचती हुई पंढरपुर चली गई। इधर भगवान ने सोचा कि वो तो चली गई पंढरपुर, अब अगर ये नहीं पहुंचेगी अभी घर तो सास ससुर खोज करेंगे, वो पता चलेगा कि पंढरपुर पहुंच गई है, तो एक तो वो नास्तिक है, फिर इसका जीवन में दुख और बन जाएगा। भगवान जो है उसी सखूबाई का रूप बना लिया और बना करके वहां पहुंच गए। जा करके पूरे परिवार का कपड़ा धोया, कपड़ा धो के ले गए घर, फैला दिया। अपना घर का जो एक बहू काम करती है आप सब जानते हैं, वो सारा झाड़ू लगाना, बर्तन मांजना, भोजन बना के खिलाई, सब काम किया। भोजन परोसने लगी, ससुर सास कहने लगे गजब, आज जैसा भोजन तो किया ही नहीं, आज तो बहू ने गजब कर दिया, कितना सुंदर भोजन बनाया। शाम के सोने लगी सास तो जाके पैर भी दबाया भगवान ने, और सखूबाई के रूप में, और सखूबाई रोज दबाती थी तो वो भी दबाए जाके, सास का पांव दबाया।
इस तरह से क्रम चलता रहा। तीन चार दिन बीत गया, वो पंढरपुर गई थी। वहां हुआ ये कि पंढरपुर पहुंचने के बाद वो संतों ने बड़ा मचल करके गाया और नाचे, और उसमें वो सखूबाई भी बहुत मचल करके नाची। नाचने में उसके प्राण निकल गए, मर गई वो। हाँ, जब सखूबाई मर गई तो अब वहां संत लोग और पुजारी लोगों ने सोचा कि अब जब तक इसके घर लाश पहुंचाएंगे तब तक तो सड़ जाएगी लाश। सबने सलाह करके उसको वहीं जला दिया। सखूबाई का अग्नि संस्कार कर दिया। जलाने के बाद महात्मा लोग अपने अपने घर गए। जब गए घर गए तो पांच लोग उसमें से उसके सखूबाई के घर गए, ये बताने की तुम्हारी बहू मर गई। वहां गए, मुंह लटका के सारे बैठ गए। तो ससुर ने पूछा कि बात क्या है, आप लोग मुंह लटका क्यों बैठे हो? कहा देखो भाई, दुखी मत होना, ये संसार यही है, आना जाना लगा रहता है। तो कहा बात है क्या, तुम कह क्या रहे हो? कहा वो असल में वो आपकी जो बहू थी ना, वो मर गई, तो उसका फिर हम लाते तो। कहा कह क्या रहे हो, हमारी बहू कहाँ मर गई, बहू तो घर में बैठी है। अच्छा, बीच में ये घटना और हुई, उसको भी साथ में कहीं तब आपकी समझ में आएगी। यहां जो तीन चार दिन का ये बीच हुआ ना, तो उस समय में उसको तो जला दिया बहू को। जलाने के बाद नारद जी वैकुंठ गए लक्ष्मी के पास और जा करके लक्ष्मी से कहा चलो तुम्हारे पति का दर्शन कराते। लक्ष्मी जी वहां से पति का दर्शन करने निकली तो दिखाया तो वो जो है चंद्रभागा नदी के तट पर कपड़े धो रहे थे सखूबाई के रूप में। लक्ष्मी को बड़ा दुख हुआ कि हमारे पति जिनकी रात दिन लोग पूजा करते हैं वो इनका कपड़ा धो रहे हैं। तो कहा ये हुआ कैसे? नारद जी ने बता दिया ऐसे ऐसे वो मर गई है सखूबाई। लक्ष्मी जी वहां आई पंढरपुर और आने के बाद जहां उसको जलाया गया था वहां पहुंची और जाके गाली दिया। वो जो जिस भाषा में कहा वही भाषा बोल रहा हूं। लक्ष्मी ने कहा अरे राण, तू यहां मरी पड़ी है, हमारे पति तुम्हारे घर वालों का कपड़ा धो रहे, उठ। ऐसा कह करके जब डांटा तो वो उठ करके खड़ी हो गई। भगवान तो समर्थ है ना, लक्ष्मी समर्थ है। उठ के खड़ी हो गई, कहा भाग यहां से, सीधा जा कपड़ा अपना धो। अब वो सीधा, संत लोग तो जा ही चुके थे, वो भी चली गई वहां से। जाके चंद्रभागा नदी के तट पर पहुंची तो देखा भगवान कपड़ा धो रहे थे। सखूबाई को देख करके भगवान अंतर ध्यान हो गए। वो अपना कपड़ा लिया और लेकर धो के घर चली गई।
अब यहां से जब वो पांच लोग बैठने के लिए गए, अब उस तरह से कहा कि भाई देखो दुख की बात है, वो बहू मर गई, हम लोगों ने संस्कार कर दिया। तो कहा कहीं क्या रहे हो? ससुर ने कहा वो बहू तो घर में बैठी है। कहा नहीं नहीं वो पंढरपुर गई थी। कहा नहीं ये गई नहीं पंढरपुर, हम लोग मानते नहीं देवता को, अगर नहीं विश्वास है तो हम बहू को बुला रहा हूं। कहा बहू, अंदर से वो घूंघट करके निकली बाहर, आके खड़ी हो गई। तो पूछा तू तू पंढरपुर गई थी, ताकि इनको विश्वास हो जाए कि नहीं गई। अच्छा वो लोग भी दंग रह गए कि ये बहू यहां है तो मरी कौन। तो पूछा कि तू पंढरपुर गई थी? तब धीरे से कहा हूं। तो कहा यहां कौन था? जब तू पंढरपुर गई थी तो यहां कौन था, भोजन कौन बनाया, यहां का काम कौन किया? अब वो बोल नहीं पाई, उसको पता भी नहीं था कि कौन था। तब तक भगवान धीरे से एक क्षण के लिए आए और कहा यहां मैं था, यहां मैं था। तो कहते हैं वो जो मरी थी सखूबाई, जहां जलाया गया वहीं पर उसकी समाधि बना दी गई। ये बात पुजारी ने हमको सुनाई। भजन में बड़ा सामर्थ्य होता है। हाँ, जितना भजन में मन एकाग्र होता है ना, जो ये गाते हैं उसमें जितना एकाग्र होता है, जप में एकाग्र नहीं होता, उसमें तन्मय हो जाते हैं व्यक्ति। लेकिन हाँ, अच्छे मन से गाएं तब। बोलो कृष्णचंद्र भगवान की।
बोली बांके बिहारी लाल की जय, नंद के लाल की जय। किया पिया इनने नैनन में, बहुत बढ़िया हो पलक ढाप तो हेलू और।